Welcome guys R U H S M K channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सब्सक्राइब कीजिए R U H S M K channel को और पाइए Rajasthan B S nursing paramedical pharmaceutical latest information time to time. So guys आपके बहुत सारे कमेंट हो चुके थे जिनका जवाब देना बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है। सो गाइज़ ये वीडियो उन्हीं के लिए जिन्होंने कमेंट किए थे, उनके सारे जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएँगे, ठीक है। गाइज़ क्योंकि आपके जो कमेंट है ना, उनके जवाब वीडियो के थ्रू देना बहुत अच्छा रहता है, क्योंकि फुल डिटेल अच्छी सी जानकारी आपको मिल जाती है आपके कमेंटों की अच्छी खासी, ठीक है। अगर ये वर्ड में राइटन अगर लिख के आपको जवाब दूँ तो पॉसिबल नहीं है, तो आपके लिए वीडियो में ये सुविधा दी गई है, ठीक है। तो चलते पहला कमेंट है बसंत सेन का, गवर्नमेंट में बीएस नर्सिंग करने के लिए कितना परसेंटेज पर होना चाहिए। देखो इसके लिए एंट्रेंस एग्जाम देना होता है, बीएस नर्सिंग एंट्रेंस एग्जाम होता है आरयूएचएस में, ठीक है। और आपको गवर्नमेंट कॉलेज अगर आपको लेना है, जैसे मैं हमेशा बताता हूँ कि अगर आपको एसएमएस चाहिए जयपुर का तो आपको अबाउ सेवेंटी परसेंटेज से नंबर लाने होंगे, सत्तर से ऊपर नंबर लाने होंगे सौ में से, ठीक है। एंट्रेंस एग्जाम सौ नंबर का होता है, उनमें से आपको सत्तर से ऊपर नंबर लेके आने, तब जाके आपको एसएमएस, ठीक है, जयपुर वाला मिल जाएगा। अगर आपको अदर राजस्थान में अदर गवर्नमेंट कॉलेज चाहिए, जैसे कि कोटा का नर्सिंग कॉलेज हो गया, अलवर का नर्सिंग कॉलेज हो गया, बीकानेर का नर्सिंग कॉलेज हो गया, गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेज उदयपुर हो गया, है ना, तो इनके लिए तो आपको कैटेगरी पर डिपेंड करता है। जनरल और ओबीसी वालों को मिनिमम 55 से अबाव नंबर चाहिए, ठीक है। अगर रिजर्व कैटेगरी वाले तो आपको 52, 53 तक भी हो जाएगा, ठीक है। तो डिपेंड करता है कैटेगरी के ऊपर, बट आप 60 से अबाव नंबर लाने का प्रयत्न करें अगर आपको गवर्नमेंट चाहिए तो। अगर एसएमएस चाहिए तो 70 से ऊपर लाने का प्रयत्न करें, ठीक है। इसके लिए एमसी यूज करें, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन करें और जितना हो सके रिवीजन करें अपने एनसीईआरटी का, ठीक है। चलते आगे, अगला कमेंट भी बसंत सेन का है, बीएस नर्सिंग करने के लिए सर जी फॉर्म कब तक अप्लाई होंगे। बसंत जी चैनल आपने सब्सक्राइब कर रखा है, बेल आइकन पर प्रेस कर रखा है, अप्लाई होते आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा, ठीक है। और इसकी जो संभावित तिथियां हैं वो है सितंबर तक, ठीक है। सितंबर तक इसके फॉर्म बनना स्टार्ट हो जाएंगे और लास्ट सितंबर या फर्स्ट वीक ऑफ अक्टूबर तक इसका एग्जाम हो जाएगा आपका, ठीक है। चलते आगे, अगला कमेंट है ईसा मीणा, सर जेएनएम के फॉर्म कब आएंगे? ये भी सितंबर में आएंगे, ठीक है। जेएनएम के फॉर्म सितंबर में आएंगे राजस्थान में। अभी फ़िलहाल प्रेजेंट टाइम पे एएनएम के फॉर्म अप्लाई हो रहे हैं राजस्थान में, ठीक है। एएनएम के फॉर्म, अगर आप एएनएम के फॉर्म भरना चाहते हो तो इकतीस अगस्त से पहले पहले, तीस अगस्त से पहले पहले इसको फिलअप कर सकते हो, ठीक है। जेएनएम का अभी नहीं आया है, अभी एएनएम का आया है, ठीक है। चलते आगे, सोनिया सेन जेएनएम राजस्थान, इसके फॉर्म सितंबर में आएंगे राजस्थान के जेएनएम के, ठीक है। अगला है सोनिया सेन जेएनएम राजस्थान, इनके फॉर्म सितंबर में आएंगे सोनिया जी, ठीक है। मोहम्मद फिजिज का कमेंट है, अभी डेट तो नहीं आई है। जी बिल्कुल नहीं आई है, सितंबर में आएगी आपके राजस्थान में बीएस नर्सिंग और जीएनएम और पैरामेडिकल और फार्मेसी की डेट, ठीक है। चलते आगे, अगला कमेंट सोनिया जी का सेम वही कमेंट है, ठीक है। इसका ही फॉर्म कहाँ से लेना होगा? अच्छा, ए एन एम का जो बनना चाहते हैं ना राजस्थान में, वो पूछ रहे हैं कि हमको ए एन एम का फॉर्म बनने के लिए फॉर्म कहाँ से लेना होगा। सो गाइज आप साइबर से या किसी मित्र केंद्र से इसका फॉर्म ले सकते हो, ऑनलाइन अवेलेबल इसका फॉर्म, फॉर्म आपको मिल जाएगा। फॉर्म आपको ऑफलाइन जमा कराना होगा आपके डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। तो फॉर्म आप कहीं से भी ले सकते हो, ठीक है। और इसके लिए वेबसाइट है ही सही, वहाँ से आपको फॉर्म मिल ही जाएगा। तो फॉर्म तो आपको ऑनलाइन कहीं से भी मिल जाएगा, ठीक है। अगला है हमारा मोहित चौधरी, सर हिंदी मीडियम वाले आर एच एस में क्या करें? हिंदी मीडियम वाले ही तो करते हैं बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा हिंदी मीडियम वाले होते हैं आर एच एस में, ठीक है। एट्टी परसेंट हिंदी मीडियम वाले और ट्वेंटी परसेंट इंग्लिश मीडियम वाले, ठीक है। हाँ, आपका जो भी नर्सिंग कोर्स हो गया, पैरामेडिकल हो गया, फार्मेसी हो गया, ये इंग्लिश लैंग्वेज में चलता है, ठीक है। बट इतना भी टफ नहीं है, आपको सब कुछ समझ में आ जाता है धीरे धीरे करके, ठीक है। फर्स्ट ईयर में थोड़ी दिक्कत आती है, उसके बाद सब कुछ समझ में आ जाता है। सो ये हिंदी मीडियम वालों के लिए डरने की कोई बात नहीं है, मैं समझाऊंगा ना आपको किस प्रकार से आपको पढ़ना है, ठीक है। तो हिंदी मीडियम वालों को तो बिल्कुल भी नहीं डरना है, और हिंदी मीडियम वाले बाजी मारते सबसे ज़्यादा बात तो ये अच्छी है लगी मेरे को, ठीक है। जो हमारा फर्स्ट ईयर होता है वहाँ पर हिंदी मीडियम वाले अच्छा परफॉर्म करते हैं, तो आपको बिल्कुल भी नहीं डरना है क्योंकि हिंदी मीडियम वाले समझते अच्छे हैं, ठीक है। अगला है हमारा फारूक खान, राजस्थान में बीएस नर्सिंग के फॉर्म कब से आएंगे सर जी? सितंबर से आएंगे फारूक, ठीक है। चलते अगले, कमल का कमेंट है, कमल जी का, thanks sir, thank you Kamal. अगला कमेंट है हर्ष शर्मा, सर ये सिलेबस इंग्लिश में नहीं है क्या? अभी जो मैंने आपको अवेलेबल करवाया था ना वो हिंदी मीडियम में है साइड पे, ठीक है। अब उसको कन्वर्ट करके इंग्लिश में मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा, ठीक है। तो थोड़ा टाइम लगेगा बट आपको, अ, एक दो दिन में सिलेबस इंग्लिश मीडियम में भी आपको मिल जाएगा, ठीक है। मैंने आपको जो बताया था वो हिंदी मीडियम में था, ठीक है। और कुछ स्टूडेंट इंग्लिश मीडियम के तो उनको दिक्कत आ रही है, तो कोई बात नहीं, मैं इंग्लिश में कन्वर्ट करके आपको लिंक दे दूंगा, ठीक है। कुछ चलते आगे। अगला है आरजू खान, राजस्थान जीएनएम नर्सिंग के फॉर्म कब निकलेंगे? सितंबर में निकलेंगे आरजू खान, ठीक है, तैयार रहना सितंबर में, ठीक है। अगला है हमारा आरजू खान, सर राजस्थान में बीएस नर्सिंग के फॉर्म कब निकलेंगे? सितंबर में निकलेंगे, ठीक है। अगला है हमारा आरजू खान, सर राजस्थान में बीएस नर्सिंग के फॉर्म कब आएंगे? एंट्रेंस एग्जाम कब होगा? एंट्रेंस एग्जाम होगा या नहीं? देखो एंट्रेंस एग्जाम होगा, ठीक है, अभी तक जो चांसेज है, क्योंकि ऑल इंडिया में हर जगह एंट्रेंस एग्जाम हो रहा है, तो अपने यहाँ भी एंट्रेंस एग्जाम ही होगा, ठीक है। आपको पता है कि JIPMER, B H U, AIIMS, Gujarat, Punjab, इन सभी जगह एंट्रेंस एग्जाम आयोजित हो रहा है, ठीक है। तो आपने यहाँ भी एंट्रेंस एग्जाम होगा। तो अगला कमेंट है माया मालावत, माया जी का कमेंट है, first you, thank you Maya ji, active हो आप इस चैनल पर, तो बहुत बहुत धन्यवाद आपको। अगला कमेंट है Hema Saini, sir S M S B S nursing के फॉर्म कब आएंगे? S M S B S nursing के फॉर्म कब आएंगे? S M S B S nursing के फॉर्म नहीं आएंगे, वो आर एच एस से निकलेंगे। एस एम एस में कोई अलग से फॉर्म नहीं आते, ठीक है। तो एस एम एस में तो आपको क्या है, कॉलेज चूज़ करना होता है। सो सिंपल सी बात है कि इसके फॉर्म सितंबर में आएंगे, ठीक है। अगला कमेंट है हमारा जय सैनी, सर मैं अभी नीट की तैयारी कर रहा हूँ, क्या मैं भी S M S B S nursing के फॉर्म भर सकता हूँ? प्लीज़ रिप्लाई दीजिए। तो वीडियो देख लीजिए, रिप्लाई है आपका तैयार। आप नीट की तैयारी कर रहे हो प्रेजेंट टाइम पे, ठीक है, तो आप एस एम एस का ऑब्वियसली बात है दे सकते हो। नीट की तैयारी कर रहे हो तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चंस आपको नीट की प्रिपरेशन से वहाँ पर मिल जाएंगे, ठीक है। कुछ बहुत सारे क्वेश्चन फिजिक्स के, अ, उसमें मिल जाएंगे आपको, तो बहुत अच्छी बात है, आप एस एम एस के लिए अप्लाई कर सकते हो और करना भी चाहिए आपको अगर नीट की तैयारी कर रहे हो तो, ठीक है। मैं सभी से कहना चाहूँगा जो भी नीट की तैयारी कर रहे हैं उनको सभी को नीट के बाद अलग जो अगला स्टेप है नर्सिंग पैरामेडिकल फार्मेसी, इन सभी में भी अप्लाई करना चाहिए, क्योंकि अगर आपका नीट में नहीं होता है तो इनमें से किसी न किसी में तो अवश्य हो ही जाएगा, ठीक है। क्योंकि गाइज आप समझते हो नीट में बहुत भीड़ है, इंडिया लेवल पे एग्ज़ाम होता है, तो ज़रूरी नहीं कि सभी का सिलेक्शन हो, ठीक है। तो इसके लिए आप nursing paramedical pharmacy field choose कर सकते हो, जो कि आपको सीधे मेडिकल फील्ड में ले जाएगा आगे, ठीक है। तो ज़रूर करना चाहिए आपको, ठीक है, कर सकते हो अप्लाई करना जरूर, सितंबर में फॉर्म भर देना, ठीक है। कोई भी दिक्कत हो तो फिर कमेंट कर देना। अगला कमेंट इन्हीं का है, सर मेरे इसी ईयर्स ट्वेल्थ पास किए, बहुत अच्छी बात है अगर इसी साल किए। बहुत सारे स्टूडेंट तो दो दो तीन तीन साल तक तैयारियां करते हैं, फिर जाके B S nursing paramedical pharmacy में अप्लाई करते हैं, ठीक है। तो आपके तो बहुत अच्छी बात है कि इसी साल आपने प्रिपरेशन किए तो आपका ताज़ा माइंड रहेगा, अच्छी साथ आपकी प्रिपरेशन अच्छी है एकदम से, ठीक है। तो यहाँ पर दिया हुआ है कि ट्वेल्थ इसी साल पास किए और आपके परसेंटेज भी बहुत अच्छी है, ninety six point six seven percentage के साथ। प्लीज़ बताइए एस एम एस की बी एस नर्सिंग के फॉर्म कब से आएंगे? सो जय सैनी, ये आपका ही नाम है तो बहुत अच्छा बात है कि 96 आपके परसेंटेज है, तो आप फॉर्म भरने से मत चूकना, इसके फॉर्म सितंबर में आप अप्लाई कर देना। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर लो, हम आपके साथ हैं, ठीक है। कोई भी दिक्कत नहीं आएगी आपको, फॉर्म जैसे आएंगे तुरंत आपको, जैसे अभी ये वीडियो मिला ना उसी प्रकार आपको सारे वीडियो मिल जाएंगे। ओके, चलते आगे। जैसे नहीं आपके बहुत सारे कमेंट है, सर एस एम एस की बी एस नर्सिंग की, अ, फॉर्म कब आएंगे? आपको फॉर्म की टेंशन हो रही है, बिल्कुल भी नहीं लेनी है। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर रखा है तो फॉर्म की tension R U H S M के चैनल पर छोड़ दो सारी की सारी, वो जिम्मेदार है, ठीक है। और आप फ्री हो, आप तैयारी करो बस, और जो भी वीडियो है उसको वॉच करो ताकि आपको जानकारी मिलती रहे, क्योंकि आपका जब टारगेट ही यही है तो आपको यही वीडियो देखनी चाहिए, इसी को सुनना चाहिए, इसी को समझना चाहिए, ठीक है। और फॉर्म जब भी आएंगे आपको मिल जाएंगे, बस सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर लो। और सितंबर में आने के चांस है, जो बहुत नज़दीक आ चुके हो, क्योंकि अगस्त ख़त्म होने में आया है, तो आपको तैयारी डबल कर देनी चाहिए। चलते आगे।
ज़रूर सर, ओके विनोद गुजर ज़रूर। दीपशिखा, राजस्थान बीएस नर्सिंग के फॉर्म कब से भरे जाएंगे? सितंबर से, ठीक है। अगला कमेंट है रमेश माली, एसएमएस में टोटल कितनी सीट्स है? एसएमएस में वन हंड्रेड सीट्स है टोटल। चलते आगे। आशीष सैनी, सर मैं आशा वर्कर हूँ, मेरे अनुभव चौदह साल का है, मेरी एज थर्टी नाइन है, फॉर्म भर सकती हूँ? एएनएम की बात हो रही है शायद, ये राजस्थान बनना शुरू, हाँ एएनएम के लिए इन्होंने बोला है। देखो एएनएम में जो मिनिमम एज है ना, वैसे तो नॉर्मल के लिए थर्टी फाइव ऐसे दे रखा है, और कुछ अगर ई डब्ल्यू एस है या फिर आशा वर्कर है तो उनके लिए फोर्टी दे रखा है। तो उसके अकॉर्डिंग अगर आप एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में आप मैच कर रहे हो तो आप ये वो इसलिए बात है कि आप दे सकते हो, ठीक है। क्योंकि मैंने आपको जो वीडियो बनाया था उसमें सारा का सारा शेड्यूल दिया हुआ है कि किन के लिए कितनी छूट है एज में और किन के लिए कितनी नहीं है, ठीक है। तो उसके अकॉर्डिंग आप फिलअप कर सकते हो। चलते आगे। तुषार, अगला कमेंट है तुषार, सर जनरल नर्सिंग और बीएस नर्सिंग के एंट्रेंस एग्जाम के फॉर्म कब आएंगे? सितंबर में आएंगे, ठीक है। तब तक आप सिलेबस देखिए, कॉलेजेस की सीटें जानिए, ओल्ड क्वेश्चन पेपर के लिए तैयारी कीजिए, ओल्ड क्वेश्चन पेपर आपको मिलते रहेंगे और इसी प्रकार नॉलेजफुल वीडियो देखते रहिए। चलते आगे। Sukhram technical BSc nursing Rajasthan के फॉर्म कब भरे जाएंगे? सितंबर में भरे जाएंगे, ठीक है। Ravi maker, thank you sir, thank you Ravi. Great Indian का कमेंट है, सर bsc nursing में कितने नंबर आए थे? सर bsc nursing में कितने नंबर आए थे समझ में नहीं आया। हमारे टाइम पे जो देखो मिनिमम जो एटी थ्री तक गए थे, ठीक है, हाईएस्ट। और अब आपको पता है कि कंपटीशन हो चुका है तो अब तो नाइन्टी लाना भी बच्चों का जैसे खेल हो गया, बहुत सारे आ जाते हैं, लेकिन हमारे टाइम पे एटी थ्री बहुत सारे आते थे। तो हमारा जो रैंक आई थी वो टॉप मेरिट लिस्ट में टॉप वन वन टेन ऐसे ऑलमोस्ट आई थी, ठीक है। रिजल्ट है वो मैं आपको दिखा दूंगा। चलते आगे। अगला कमेंट है प्रकाश, क्या दूसरे स्टेट के स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं? जी हाँ बिल्कुल, दूसरे स्टेट के अप्लाई कर सकते हो RUHS में, ऑल इंडिया के अप्लाई कर सकते हो क्योंकि पंद्रह परसेंट सीटें होती है ऑल इंडिया वालों के लिए। अगला कमेंट है धर्मेंद्र, bsc nursing में ई डब्ल्यू एस लागू होती है क्या या नहीं? ई डब्ल्यू एस लागू होती है, ठीक है। अगर आपके पास है तो ज़रूर अप्लाई कीजिएगा, इसमें टेन परसेंट का रिजर्वेशन आपको मिलता है, ठीक है। सो गाइस जिनके पास ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट है तो उनको ज़रूर अप्लाई करना चाहिए, टेन परसेंट का रिजर्वेशन दिया हुआ होता है इसमें, अ, आपकी जो स्टेट गवर्नमेंट है उसके अकॉर्डिंग।
अगला कमेंट है, thanks Chopra, BS nursing आ गया क्या? जी अभी नहीं है, सितंबर में आएंगे, ठीक है। अगला कमेंट है दीपक यादव, पैरामेडिकल के फॉर्म कब से स्टार्ट होंगे? इसके लास्ट फर्स्ट वीक ऑफ सितंबर तक चांसेस है पैरामेडिकल के, ठीक है। Manish Samriya, thank you sir, thank you Manish. अगला कमेंट है डॉक्टर अंशी पांडे, सर इसे सिर्फ राजस्थान वाले ही अप्लाई कर सकते हैं क्या? मैं यूपी से हूँ। यूपी से हो कोई दिक्कत नहीं, आप यूपी से हो, एमपी से हो, राजस्थान में कहीं से भी हो, आप इंडिया में कहीं से भी हो, अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। कोई रोक टोक नहीं है, आपके लिए पंद्रह परसेंट सीटें रिजर्वेड है, ठीक है। चलते आगे। सावी मिश्रा, सर प्लीज़ इंग्लिश में सिलेबस बताइए। जी हाँ, उसकी मैं तैयारी आपके लिए प्रिपरेशन कर रहा हूँ, कन्वर्ट कर रहा हूँ, ठीक है, आपको मिल जाएगा बहुत जल्द। चलते आगे। दिव्यांग जागिड़, सर बी फार्मेसी के फॉर्म अप्लाई कब होते हैं? ये भी सितंबर में होते हैं, ठीक है। दिव्यांग जागिड़, ई मित्रा पे, ई मित्रा पे होगा सारा काम। जी हाँ बिल्कुल, अगर आपके पास स्कैन की फैसिलिटी है और प्रिंट की फैसिलिटी है तो आप खुद भी कर सकते हो, मोबाइल से भी अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। फारूक खान, काउंसलिंग कैसे करवाते हैं, कैसे होती है, कॉलेज कैसे चूज करते हैं, कुछ बताओ। इसके लिए मैंने ये जो आपने वीडियो देख रहे हैं, ये जो वीडियो देखी ना, इसमें अगर आपने कंप्लीट देखी होगी तो आपको बहुत सारी जानकारी तो उसमें मिल गई होगी। देखो गाइज, कोई भी वीडियो आए कंप्लीट देखा करो, ठीक है। मैं कब कौन सी बात उसमें कर देता हूँ जो कि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत मायने रखती है, ठीक है। तो कंप्लीट वॉच किया करो ताकि आपको सारी जानकारी मिल जाए। बहुत सी वीडियो मैं बनाता हूँ, जो टॉपिक मैं क्लियर करना चाहता हूँ इसके ऊपर बनाता हूँ, फिर कमेंट में भी वही आता है क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट वॉच नहीं करते कंप्लीट, तो उनकी समस्या है, ठीक है। तो बड़ी मेहनत से आपके लिए एफर्ट लगा के ये वीडियो प्रिपेयर करते हैं और आप नहीं देखते हो तो बड़े दुख की बात होती है, और जो कंप्लीट वॉच करते हो वो तो बहुत बहुत धन्यवाद, ठीक है। सो काउंसलिंग कैसे होती है गाइज, आपका जैसे रिजल्ट आता है, रिजल्ट आने के बाद क्या होता है, आपको काउंसलिंग के फॉर्म भरने होते हैं फिर से, ठीक है। जिस प्रकार अभी फॉर्म भरेंगे ना, फिर से आपको काउंसलिंग के फॉर्म भरने होते हैं, उसकी फीस अमाउंट होती है जिसका चालान आपको बनाना होता है, उसके थ्रू काउंसलिंग होती है। जहाँ पर आप फॉर्म भरते हो वहाँ पर ही कॉलेज आपको चूज़ करना होता है, ठीक है। ऑप्शन होता है वहाँ पर कॉलेज चूज़ करने का, तो वो कॉलेज फिलअप करनी होती है। आप कितनी भी कॉलेज फिलअप कर सकते हो, कोई रोक टोक नहीं है। सो गाइज, काउंसलिंग में आपको कॉलेज चूज़ करने के बाद कुछ पंद्रह, दस पंद्रह दिनों बाद आपका रिजल्ट आता है काउंसलिंग का, जिसमें आपको कॉलेज अलर्ट हो जाता है और उसी कॉलेज को आपको ज्वाइन करना होता है, ठीक है। तो ये होती है काउंसलिंग। वैसे फॉर्म आ जाए, फॉर्म भर जाए, आपका एंट्रेंस एग्जाम हो जाए, तब सारी प्रोसेस आपको इसी चैनल पर मिलती रहेगी। तब तक आपका एडमिशन नहीं होता ना, तब तक आपका साथ देगा ये, और बाद में भी देगा कि किस प्रकार से आपको कॉलेज में पढ़ना है, किस प्रकार से आपको प्रिपरेशन करनी है फर्स्ट ईयर में, सेकेंड ईयर में, थर्ड ईयर में, और किस प्रकार आपके लिए जॉब के ऑप्शन रहेंगे, ठीक है। चलते आगे।
अगला कमेंट है Vinod Gujjar, thank you thank you Vinod. अगला कमेंट इन्हीं का है, सर बीएस नर्सिंग सैलरी की डिटेल बताओ। सैलरी बीएस नर्सिंग सैलरी में नहीं होती, इसमें तो फ़ीस पे करनी होती है कोर्स में, उसके बाद जब जॉब लगती है तब जाके सैलरी मिलती है, ठीक है। अगला कमेंट है महेश कुमावत, क्या बीएस नर्सिंग की एंट्रेंस एग्जाम में चेंज हुआ है क्या? जी बिल्कुल नहीं, अभी तक कोई भी चेंज नहीं हुआ है। फॉर्म सितंबर में आने के चांसेज है। कोई भी चेंजिंग होता है कोविड नाइन्टीन के कारण तो तुरंत सूचना इसी चैनल पर आपको मिल जाएगी, R U H S M K channel पर, ठीक है। सुरेश कुमार, फॉर्म आया गया क्या? जी बिल्कुल नहीं, अभी फॉर्म नहीं आए, फॉर्म फॉर्म के चांस सितंबर में जी। नितिन जी का कमेंट है, फॉर्म फिल होने लगे क्या? जी नहीं, अभी फॉर्म फिल नहीं हुए, ठीक है। अगला कमेंट प्रभु, सर आपने जो बुक बताई जिसमें बायोकेमिस्ट्री के अलावा इंग्लिश और जनरल नॉलेज के क्वेश्चन दिया हुआ है, पर आर एच एस में ओनली। जी हाँ बिल्कुल, क्योंकि वो जो बुक है वो ऑल इंडिया वालों के लिए प्रिपरेशन है। कुछ स्टेट है जहाँ पर जनरल नॉलेज के से क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं और इंग्लिश से क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, तो आपको इंग्लिश तो पढ़ना नहीं है, ठीक है, और जी के भी आपको पढ़ना नहीं है, ठीक है। तो आपको फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी देखनी ओनली, वो तो उनको देखनी है जहाँ पर जैसे पूछे जाते हैं, जैसे कि मध्य प्रदेश हो गया, यहाँ पर पूछे जाते हैं ना, तो ये ऑल इंडिया वालों के लिए, तो आपको तो फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी देखनी है ओनली, क्योंकि आर एच एस के लिए कोई स्पेसिफिक बुक नहीं है अभी फिलहाल, तो हमको जो बुक है ऑल इंडिया लेवल की पढ़नी होती है, ठीक है, जो कि सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। इसके थ्रू आप जिम्बर का दे सकते हो, बी एच यू का दे सकते हो, है ना, हमारा जो एम से वहाँ का दे सकते हो, यानी कि ये बुक बहुत इंपॉर्टेंट है, सबसे बेस्ट है। तो आप फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी देखो ओनली। चलते आगे, इनका कमेंट है प्रभु जी का, बीएस नर्सिंग आयुर्वेदा में कर सकते हैं क्या? जी हाँ बिल्कुल, बट इसके लिए अभी वीडियो एक भी नहीं है आयुर्वेदा के लिए, तो अगर आपकी डिमांड होगी तो मैं बना दूंगा, ठीक है। आयुर्वेदा में क्या ऑप्शन है जो भी होगा उस वीडियो में मैं सोल्व कर दूंगा, ठीक है। सुरेंद्र सिंह, एसएमएस है क्या? एसएमएस जी बिल्कुल, एसएमएस जयपुर में है। अगला है डॉक्टर अंशी पांडे, सर मैं यूपी से हूँ, आप क्या कि गवर्नमेंट कॉलेज बीएस नर्सिंग की वीडियो बनाकर डिटेल राजस्थान की क्यों सर? इनका क्या कहना है आपका? ये गवर्नमेंट कॉलेज बीएस नर्सिंग की वीडियो बनाकर ही डालते बस राजस्थान की क्यों सर? राजस्थान, ये चैनल राजस्थान वालों के लिए, ठीक है, ये चैनल राजस्थान वालों के लिए। अगर आप बाहर के हो तो साइंस एम के चैनल पर चले जाओ, ठीक है, साइंस एम के टाइप कर लो अपने यूट्यूब चैनल पर, अपने यूट्यूब पर साइंस MKS गैप देके साइंस लिखना पहले तो गैप देके MKS लिख देना, सर्च कर देना, जो भी चैनल आपको मिलेगा वो हमारा ही चैनल है, उसमें बहुत सारे सब्सक्राइबर है और ऑल इंडिया की जो भी बीएस नर्सिंग एग्जाम है, पैरामेडिकल है, सारी जानकारी एसएमएस पर ही मिलती है। ये राजस्थान वालों के लिए स्पेसिफिक बनाया हुआ है ताकि उनको राजस्थान की ही इन्फॉर्मेशन मिले, ठीक है, तो इसलिए राजस्थान के कॉलेज यहाँ पर शो हो रहे, ठीक है। चलते आगे, सर मैं यूपी से हूँ, आप ये गवर्नमेंट कॉलेज के लिए, इनका वही कमेंट है। सुखराम सर आर एच में पैरामेडिकल फॉर्म कब आएंगे? सितंबर में आएंगे, ठीक है। अगला कमेंट है कमल जी का, BS nursing entrance exam online होगा या ऑफलाइन? ऑनलाइन होगा जी कमल, ठीक है। ऑनलाइन आपको सीबीटी यानी कि कंप्यूटर बेस पे होगा, कंप्यूटर पे देना है आपको। चलते आगे। धनराज सर जी फार्मेसी की एग्ज़ाम कब होगी? सितंबर में इसके एक फॉर्म भरे जाएंगे, ऑलमोस्ट लास्ट सितंबर तक इसके एग्ज़ाम हो जाएगी। अगला कमेंट है अमन सिंह जायसवाल, सर कब फॉर्म भरे जाएंगे? सितंबर में भरे जाएंगे, डोंट वरी, तैयारी करते रहो जब तक। संजय जी का कमेंट है सर डीएमएलटी का फॉर्म कब भरे जाएगा? ये भी लास्ट में भरा जाएगा सितंबर तक, ठीक है। अगला कमेंट है सर इसकी एग्ज़ाम ऑनलाइन होगी या ऑफलाइन? तो इसकी एग्ज़ाम ऑनलाइन ही होगी, ठीक है। मिस्टर परवेज, कौन सा कॉलेज है सर? ये गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेज कोटा का है, जो कि मैंने अपलोड किया था वीडियो, ठीक है। गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेज शिक्षा नगरी, ठीक है, वहाँ का गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेज है। अगला कमेंट है Guddu Sharma, thank you sir, thank you. इनका कमेंट है परवेज जी का, mister Parvez sir government college में बीएस नर्सिंग में फॉर्म कब आएंगे? आप कॉलेजों के बारे में बताइए। कॉलेजों के बारे में ऑलरेडी वीडियो अवेलेबल है जी, आप देख लेना चैनल पर जाके RUHS MKS पर, ठीक है। तो मिलते रहेंगे रोजाना वीडियो आपको। चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लो ताकि आपको RUHS से रिलेटेड सारी जानकारी मिलती रहे। Divyansh Jagir, thank you very much, thank you. Gaurav Jagir sir Instagram पे रिप्लाई करो, इंस्टाग्राम में देखता बहुत कम हूँ, बट जब भी चेक करूँगा तो आप सबके जवाब दे दूंगा, ठीक है। वीडियो बनाने के लिए टाइम रहता नहीं क्योंकि बहुत सारे चैनल है तो उन पर भी इन्फॉर्मेशन देनी होती है और MCQs भी प्रिपरेशन करने होते हैं, तो टाइम बहुत कम होता है। जैसे टाइम मिलेगा तो मैं इंस्टाग्राम फेसबुक सबको चेक करूँगा और आपके रिप्लाई भी दूंगा, ठीक है। बट मैं सबसे ज़्यादा एक्टिव यूट्यूब पर ही रहता हूँ, ठीक है। यूट्यूब की इन्फॉर्मेशन चेक करता हूँ, आप सबके कमेंट पढ़ता हूँ और फिर उनके जवाब निकाल के आपको इन्फॉर्मेशन देता हूँ, ठीक है। चलते आगे। Sir Haryana post basic nursing entrance exam date कब आएगी? इसके भी लास्ट में आते हैं सितंबर तक, ठीक है। Vinod Gujjar sir old question paper डालो, हमको ओल्ड क्वेश्चन पेपर चाहिए। जी बिल्कुल, अभी 2019 का अपलोड किया है मैंने, उसको देख लीजिए। उसके बाद 2018 का भी मिल जाएगा, 2017 का भी, 16 का भी, 2012 तक सारे ओल्ड क्वेश्चन पेपर आपको मिल जाएंगे, ठीक है। किशोर जी का कमेंट है सर फॉर्म कब आएंगे? सितंबर में आएंगे जी, ठीक है। Vinod Gujar sir please make a motivational video. Motivational video मैंने अपलोड कर दिया है विनोद जी, देख लीजिए। अभी इस जो अभी वीडियो देख रहे हो ना, इससे पहले वाला वीडियो देखो, मोटिवेशनल वीडियो है और सबको देखना चाहिए ताकि आपको थोड़ा सा मोटिवेशन मिले।
अगला कमेंट है हमारा Deepak Yadav D M L T form कब आएंगे? इस सितंबर में आने के चांसेस है, ठीक है। डी एम एल टी इस साल जे एन एम का भी फॉर्म निकलेगा क्या सर जी? जी हाँ बिल्कुल, जे एन एम का इस साल निकलेगा। अगला कमेंट है motivation S N medical college and selection sure. अगला कमेंट है प्रद्युमन, जे एन एम का आने, जे एन एम का आने वाला है क्या सर? सितंबर में आएंगे जे एन एम का, ए एन एम का आ चुका है ओनली, जे एन एम के सितंबर में आएंगे, ठीक है। अगला कमेंट है Jyoti Yadav, M S C, M S C में सर कितने नंबर आए तब एस एम एस सिलेक्शन होता है? ये डिपेंड करता है कट ऑफ के ऊपर कि आपकी कट ऑफ कितनी रहती है, ठीक है। क्योंकि वन ट्वेंटी तो क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं एम एस सी नर्सिंग में, तो वन ट्वेंटी में से आपके ऑलमोस्ट आने चाहिए, नाइनटीन के ऑलमोस्ट आना चाहिए। डिपेंड करता है कि आपसे हाइस्ट कितने हैं, ठीक है। चलते आगे। विस्तिका सर प्लीज़ रिप्लाई मी। इनका सवाल था कि सर BIOLOGY SYLLABUS में मैंने बारहवीं एन सी ई आर टी कंप्लीट कर ली है और इलेवेंथ में हमने ह्यूमन फिजियोलॉजी और प्लांट फिजियोलॉजी भी कर ली है। C B S E N C E R T से आ, सर BIOLOGY में ग्यारह इलेवेंथ में से, इसके अलावा कोई और चैप्टर देखिए आपके जो चैप्टर है ना इलेवेंथ और ट्वेल्थ से क्वेश्चन आते हैं, सिंपल सी बात है आपके R H S B S nursing entrance exam में, ठीक है। और पैरामेडिकल में, पैरामेडिकल में आपकी BIOLOGY नहीं आती, फिजिक्स केमिस्ट्री आती है जी, ठीक है। तो आपको करना क्या है, इलेवेंथ और ट्वेल्थ के जो एम सी क्यूज है मल्टीपल चॉइस QUESTION वो अच्छे से प्रिपेयर करने हैं। अगर आपको मल्टीपल चॉइस QUESTION की कमी है तो आप बुक भी परचेज कर सकते हो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। जो मैंने बुक आपको बताई थी उसको भी ऑनलाइन आप परचेज कर सकते हो, वो बेस्ट रहेगी आपके लिए एम सी क्यूज़ के लिए, ठीक है। और स्पेशल मेरा चैनल भी है, वहाँ जाके आप रोज़ाना एम सी क्यूज़ पा सकते हो, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। वहाँ पर रोज़ाना आपको मल्टीपल चॉइस QUESTION मिलते रहेंगे, जो आप B S nursing, G N M, A N M इन सभी एंट्रेंस एग्जाम और कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो आप उसको ज्वाइन कर सकते हो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है। अगला है sir S M S college Jaipur में बी एस नर्सिंग का फॉर्म कब आएगा? सितंबर में आएगा, ठीक है। अगला कमेंट है वंशिता जी का, सर प्लीज़ सितंबर में एग्ज़ाम है तो sir C B S N C R T से R H S B S nursing का सिलेबस मिल जाएगा आपको, ठीक है। हिंदी मीडियम में मैंने अवेलेबल करवा दिया है, बट डिमांड इंग्लिश की भी है तो वो भी मिल जाएगा। अगला है सिंगर तुम्हारा, सर एग्ज़ाम कब होगा? एग्ज़ाम अक्टूबर तक हो जाएगा आपका, फॉर्म सितंबर में भर जाएंगे, ठीक है। सो गाइज ये आपके बहुत सारे कमेंट बकाया भी। योगेश जी का एसएमएस है क्या? बिल्कुल एसएमएस है। मनीष जी का thank you sir for motivation, thank you.
राजेश जी का कमेंट है, मैक्सिमम एज नर्सिंग पैरामेडिकल के लिए कितनी चाहिए? सत्रह होनी चाहिए या हाफ ईयर? सत्रह कंप्लीट होनी चाहिए, ठीक है। इकतीस दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी तक सत्रह कंप्लीट होनी चाहिए, तब जाके आप अप्लाई कर सकते हो। सो गाइज यहाँ पर मैंने आपके बारीकी से कमेंट पढ़े और आंसर भी दिया जितना हो सके, ठीक है। और फिर भी कोई भी डाउट रह गया हो तो फिर कमेंट कर सकते हो, फिर आपको जवाब मिल जाएगा, ठीक है। तो इसी प्रकार आपके जवाब आपको वीडियो के थ्रू मिल जाएगा, क्योंकि गाइज वीडियो के थ्रू कमेंट का जवाब देने का अलग ही रुतबा होता है और आपको अलग ही इन्फॉर्मेशन प्राप्त होती है। क्योंकि बहुत सारा मैं अगर राइटन में देता हूँ ना तो बहुत सारों तक वो पहुँच ही नहीं पाता है, ठीक है। तो ये बेस्ट मेथड है कि आपको वीडियो के थ्रू आपके कमेंटों के जवाब दिए जाए, क्योंकि इसमें फुल डिटेल एक्सप्लेन हो जाता है ना, तो बेस्ट रहता है आपके लिए। और जिसको बुक चाहिए एंट्रेंस एग्जाम के प्रिपरेशन के लिए लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है, और जिसको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन चाहिए तो उसका भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है, और उस चैनल को आप ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। और सितंबर तक आपके फॉर्म आ जाएंगे, तब तक आप ओल्ड क्वेश्चन पेपर और सिलेबस इन सबको अच्छे से पढ़े, देखें और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन करें और एन को फॉलो करें। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप बुक और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन दोनों गेन कर सकते हो। ओके, धन्यवाद। कोई भी डाउट हो तो फिर कमेंट कीजिए, आपके हर कमेंट का जवाब इसी प्रकार आपको मिल जाएगा।